गेस्ट रूम की साइज की बात करें तो ये भी आपका आ जाता है।
हाँ।
पोर्च की बाइक वगैरह खड़ी करते हैं, साइड से भी आ सकते हैं। वेंटिलेशन के लिए सेमी मॉडुलर किचन है। काफी बड़ा मास्टर बेडरूम आ जाता है। ये आपका स्टेयर्स आ जाता है।
हेलो गाइस, मैं आयुष्मान। आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने लगा है। आज के इस वीडियो में मैं यहाँ पे काफ़ी अच्छा मकान दिखाने आ चुका हूँ पारा में। काफ़ी लोग के कमेंट्स भी आ रहे थे, भाई हमें मकान की वीडियो बना दीजिए, मकान की काफ़ी ज़्यादा लोग की डिमांड कर रहे थे, तो मैं उन्हें के लिए वीडियो लेके आया हूँ। यहाँ के मेन बिल्डर से मिलते हैं और एक एक डिटेल जानते हैं, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप सर कौन सा मकान दिखाने वाले हैं?
आज जो आयुष जी हम आपको दिखाने वाले हैं अपना 600 स्क्वायर फीट का मकान है।
अच्छा, 600 स्क्वायर फीट का मकान है, ठीक है, बिल्कुल।
अब हाँ, एक बार आप पूरा ओवरव्यू दिखा दीजिए। इस मकान की हम बात करें अगर डायमेंशन की तो ये 15 × 40 की गहरान है।
अच्छा
और मेन चीज़ जो हम बात करें अगर यहाँ की लोकेशन, तो यहाँ की जो लोकेशन है ये राज सिटी पारा है।
जी, हाँ,
कॉलोनी का नाम है राज सिटी गोविंद नगर पारा।
अच्छा ठीक है
हाँ, और मेन हाईवे से आपका लगभग 700 मीटर, 700 से 800 मीटर का डिस्टेंस है।
जी। मेन हाईवे मतलब?
मैं आपको मेन हाईवे मतलब कि दुबग्गा आलमबाग जो आपका हाईवे निकला है, हाँ, पारा पुरानी चौकी जो थी वहाँ से आपका तकरीबन 800 मीटर का डिस्टेंस है।
जी, हाँ हाँ,
ये पूरी बंद कॉलोनी है।
अच्छा ठीक है
और मकान के हम सामने की बात करें तो मकान के जो सामने की रोड है वो 25 फीट की रोड है।
जी, हाँ।
तो चलिए मैं आपको मकान को अंदर से एक बार दिखा देता हूँ।
चलिए मकान के अंदर चलते हैं। और गेट के साइज़ की बात कीजिए, कितना होगा?
गेट की साइज की बात करें तो ये आपका 7 फीट का गेट है।
अच्छा, 7 फीट का गेट है, ठीक है।
हाँ, 7 फीट का है।
अब आ गया पोच।
आपके जो लंबाई है वो 7 है, जो ऐसे आप देखेंगे तो 5 फीट का है।
अच्छा अच्छा ठीक,
ठीक है, तो ये पोच आ जाता है।
हाँ जी,
पोच की बात करें तो ये आपका जो पोच का साइज है ये भी आपका 5 बाई 10 का है।
हाँ, 5 बाई 10 का है, ठीक है
जी हाँ, तो पोच में भी आपको सामने आपको दिख रहा होगा ये पूरी समरसेबल की सप्लाई है आपकी, डायरेक्ट समरसेबल की। इसी के जस्ट ऊपर आपको MCB box मिल जाएगा पूरे मकान की सप्लाई, जहां से आप पूरे मकान की सप्लाई को कंट्रोल कर सकते हैं।
जी।
इसी के आगे आपको ये आपका इन्वर्टर का एक पॉइंट मिल जाएगा।
बिल्कुल, हाँ
पोच की बात, पोच के बाद जैसे हम अंदर एंटर होते हैं तो ये आपका आ जाता है बैठक, गेस्ट रूम जिसको हम बोलते हैं।
हाँ हाँ जी।
तो गेस्ट रूम की साइज की बात करें तो ये भी आपका जो है 9 बाई 14 का है।
9 बाई 14 का, ठीक है,
हाँ, इसमें भी टाइल्स वगैरह सारी चीज़ें कंप्लीट है। ऊपर आपको दिख रहा होगा फॉल सीलिंग का वर्क, सारी चीज़ें कंप्लीट है।
कंप्लीट है।
हाँ, वेंटिलेशन के लिए भी आपको इसमें विंडो वगैरह सारी चीज़ें दे रखी हैं। इस मकान में आपको दो फायदा है, आप चाहे तो मेन गेट से आ सकते हैं, चाहे तो आप साइड वाले गेट से भी आ सकते हैं।
जी। अच्छा, दो तरफ से है ना इसमें?
हाँ, दो दरवाजे आपको मिल जाएंगे।
बिल्कुल।
आप चाहे तो मेन गेट से आ जाइए, चाहे तो आप साइड वाले से आ जाइए।
अच्छा, इस टाइप से ना,
हाँ, दो गेट इसमें आपको दे रखे हैं। जैसे उधर आप बाइक वगैरह खड़ी करते हैं, साइड से भी आ सकते हैं।
बिल्कुल।
इसमें भी आपको वेंटिलेशन के लिए सारी चीज़ें ऑलरेडी कंप्लीट है।
हाँ,
इसमें भी आपको एक अच्छी चीज़ है कि हमारे मकानों में कि आपको हर एक रूम में आपको एसी फिटिंग मिलेगी, एसी इन्वर्टर सारी फिटिंग आपको सारी चीज़ें कंप्लीट रहेंगी।
एसी का पॉइंट।
जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो ये आपका आ जाता है डाइनिंग एरिया का स्पेस।
इसमें जो आपका डाइनिंग एरिया का जो स्पेस है काफ़ी बड़ा है।
जी।
इसकी हम साइज की बात करें तो ये आपका तकरीबन 9 बाई 8 का है।
9 बाई 8 का।
हाँ, जो डाइनिंग एरिया का स्पेस है आपका 9 बाई 8 का है।
ठीक है
इससे जस्ट सामने आपको काफ़ी खूबसूरत किचन दिख रहा होगा।
जी।
किचन में भी और आपका सेमी मॉडुलर किचन है।
और किचन के साइज़ की बात की जाए?
किचन की साइज की बात करें तो ये आपका 5 बाई 8 का किचन है, काफ़ी बड़ा किचन है। तो आप एक बार दिखा दीजिए पूरा सारी चीज़ें।
जी बिल्कुल। हाँ,
जो सेमी मॉडुलर किचन है इसमें भी आप बास्केट वगैरह सारी चीज़ें हम आपको लगा के दे रहे हैं।
कंप्लीट करके देंगे ना?
जी हाँ, सारी चीज़ें लगी हुई हैं ऑलरेडी, इसमें कुछ करना नहीं है, बस नॉर्मल से आपकी ये सारी फिटिंग करके देनी है, जो सारी चीज़ें हम आपको करके देंगे।
अच्छा जी। और इसमें क्या चिमनी लगा के देंगे क्या?
ये चिमनी नहीं, चिमनी का मैंने पॉइंट छोड़ दिया। अपना जो भी व्यूअर्स लेता है, जो भी कस्टमर हमारे, हाँ, वो अपना अपने हिसाब से लगवा सकता है।
अपने हिसाब से लगवा सकते हैं। ठीक है, इसके बाद में?
तो किचन से जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो ये आपका काफ़ी बड़ा मास्टर बेडरूम आ जाता है।
जी।
इस बेडरूम की साइज की बात करें तो आपका ये 11 बाई 15 का है।
11 बाई 15 का, काफी बड़ा।
हाँ, काफ़ी बड़ा है। ये आपका जो रूम है ये मास्टर बेडरूम है, काफ़ी बड़ा बेडरूम है।
बिल्कुल। हाँ
इसमें भी अगर आप देखेंगे तो सारे फिटिंग और सारी चीज़ें कंप्लीट है, सारे सॉकेट वगैरह सब दे रखा है, एसी पॉइंट वगैरह सारी चीज़ें दे रखी हैं।
जी
इसमें भी आपको ऊपर आप एक बार दिखा दीजिए, पूरा फॉल सीलिंग का वर्क सारी चीज़ें कंप्लीट है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
हाँ, तो इस रूम से जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो ये आपका आ जाता है बाथरूम।
बाथरूम इंडियन
हाँ, बाथरूम की भी साइज की बात करें तो ये आपका 5 बाई 7 का है, काफ़ी बड़ा बाथरूम है।
5 बाई 7 का। बिल्कुल
हाँ, इसमें भी सारी फिटिंग वगैरह जो चीज़ें छूटी हैं वो सारी चीज़ें हम करके देंगे आपको।
जी।
तो चलिए हम चलते हैं, आपको एक बार दिखा देते हैं ऊपर से।
हाँ, ऊपर से
ये आपका स्टेयर्स आ जाता है।
स्टेयर्स आ गया।
हाँ, स्टेयर्स में भी आपको marble fancy plus stair railing के साथ में मिलेगी।
वेंटिलेशन के लिए दी गई है खिड़की है।
वेंटिलेशन के लिए आपको ये दे रखा हुआ है।
बिल्कुल।
जी हाँ, और ये आपका खुल जाएगा।
इसके बाद में छत आ गई।
ये आपकी आ जाती है छत, ये आपकी छत आ जाती है। छत पे भी आप एक बार दिखा दीजिए, जो भी मकान हमारे सारे कॉलम पे हैं, आपको दिख रहा होगा, हर 10-10 फीट पे आपको एक एक कॉलम मिल जाएगा।
कॉलम पे बने हैं। बिल्कुल, इस साइड भी मिल जाएगा।
और बाकी इसमें भी अगर आप देखेंगे तो वॉल वगैरह कॉलम सारी चीज़ें अलग मिल जाएगी। आप इधर एक बार दिखा दीजिए, ये आप देख सकते हैं दूसरा मकान है, ये दूसरा है।
हाँ बिल्कुल।
ये दोनों का कॉलम जो आपका 18 इंच है, जो वॉल आपको दिख रही होगी ये 9 इंच की है।
अच्छा, अलग अलग है।
हाँ, तो सारे मकानों की वॉल कॉलम सारी चीज़ें आपको अलग मिलने वाली हैं।
ठीक। हाँ, कितने लोग होंगे यहाँ पे रह रहे हैं?
प्लस ये पूरी घनी आबादी में मकान है अपने, आप एक बार दिखा देंगे तो पूरी घनी आबादी है।
बिल्कुल बिल्कुल
इस पे भी आपको आप ऊपर एक टोटी दिख रही होगी, छत वगैरह साफ करने के लिए अपना जो भी छत पे काम करना चाहें तो आपको नीचे से पानी लाने की ज़रूरत नहीं है, ऊपर भी सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी।
बिल्कुल। और 500 लीटर की टंकी है कि?
ऊपर जो आपको टंकी दिख रही होगी वो 500 लीटर की टंकी है, जो कि कंप्लीट है पूरी फिटिंग के साथ में।
बिल्कुल।
<laughs> इधर आपको ये आ जाती है बालकनी।
बालकनी में भी आपको स्टील रेलिंग का वर्क दिखेगा जो कि ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है।
बालकनी बिल्कुल ठीक।
और अब हम बात कर लेते हैं मकान के प्राइस की, फाइनेंस सुविधा की एंड पूरी स्कूल, इन सब चीज़ों की हम बात अगर करते हैं तो ये जो अपनी सोसाइटी है राज सिटी गोविंद नगर पारा में है।
पहले जी।
अगर हम यहाँ बात करें स्कूल सुविधा की या हॉस्पिटल की, तो ये सारी चीज़ें आपको वॉकिंग डिस्टेंस पे मिल जाएंगी।
हम्म हम्म। अच्छा।
700 से 800 मीटर के डिस्टेंस पे स्कूल, हॉस्पिटल।
हाँ।
और बाकी अगर हम बात करें जनरल स्टोर की, तो आप घर से जैसे बाहर निकलते हैं तो आपको जनरल स्टोर सारी चीज़ें मतलब कॉलोनी में ही आपको उपलब्ध मिलेंगी।
अच्छा।
जी हम यहाँ बात करें मेन स्टेशन की, जैसे आपका चारबाग हुआ या आलमबाग बस अड्डा हुआ या नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन हुआ, तो यहाँ से जो आपका नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन आएगा सिंगार नगर, जो आपका 3 किलोमीटर दूरी पे है।
जी। हाँ। सिर्फ 3 किलोमीटर?
जी हाँ, सिर्फ 3 किलोमीटर पे।
ठीक।
चारबाग आपका 7 किलोमीटर है, आलमबाग बस अड्डा 5 किलोमीटर है।
हम्म। ठीक है।
मतलब पूरी घनी आबादी के बीच में आपका जो मकान है ये पूरी घनी आबादी में है।
अच्छा ठीक है।
और बात करें अगर हम इस मकान के प्राइस की, ये अपना 600 स्क्वायर फीट का मकान है जो कि 27 लाख का है। काफ़ी सस्ता और काफ़ी अच्छा।
27 लाख का। जी बिल्कुल। और इसमें भी कुछ कम कर देंगे ना?
हाँ, अगर आप आते हैं, पसंद आती है चीज़, अगर ऑन टेबल आते हैं तो जो बेस्ट होगा वो हम आपको, हाँ बिल्कुल।
मान सम्मान रख लिया जाएगा। ठीक है। और फाइनेंस के बारे में बता दीजिए कुछ।
और बात करें अगर हम फाइनेंस की, तो इस मकान पे भी आपको सेम प्रोसेस आएगा हमारे अदर मकानों के जैसे ही।
हम्म।
90 मैक्सिमम आपका 90% तक लोन करा देंगे, 10% आपको देना पड़ेगा।
जी।
बस शर्तें आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपकी प्रोफाइल वैसी होनी चाहिए।
अच्छा। 27 लाख का मकान है तो फिर हम लोग को यानी 2,70,000 दे के ले सकते हैं।
हाँ, अगर उसकी शर्तें उसकी प्रोफाइल अच्छी है, क्योंकि हर एक चीज़ प्रोफाइल पर डिपेंड होती है।
जी
क्योंकि हमने देखा हम लोगों को अमूमन लोग कॉल कर देते हैं, ना वीडियो पूरा देखते हैं ना कुछ, क्योंकि हमने इसीलिए सारी चीज़ें हम वीडियो में ही ज़्यादातर क्लियर कर देते हैं।
बिल्कुल। हाँ, बता देते हैं। जी
तो वीडियो पसंद आया हो तो please like, subscribe and share ज़रूर करें। धन्यवाद।
बिल्कुल।